ना मैं अव्वल ना आखिर मैं नाहीं बीच में खिलवत के इस बाड़ी में प्रणिस्वर एक्षरतित हमारी आत्मा को प्रभूतित कर रहे हैं इस कथन के द्वारा महामती जी के तन से कहलवा कर कि न तो मैं प्रारम में थी न बीच में थी न अब हूँ अवल काताद पर क्या है अनादिकाल से परमधाम में कौन है एक राच्छी लेला रुपे हम देखते हैं तो सखिया दिखाई देती हैं स्यामाजी दिखाई देती हैं परमधाम के पचीज बक्च दिखाई देती हैं खुब कुसालिया दिखाई देती हैं जिस माया के संसार में हम बैठे हैं, उस संसार के अंसार परमधाम की लीला को समझाने का प्रियास किया जाता है. क्योंकि यदि यहां के भावों से न समझाय जाए तो किसी को परमधाम की बात समझे, समझ में ही नहीं आपाएगे. एक स्वालिला अद्वैत के रहसी को समझाना है इस संसार में एक राजा होता है उसकी मारानी होती है राजा अंतरपुर में मारानी के साथ जब रहता है तो वहाँ कोई साइनिक नहीं रहेगा परदानमंत्री नहीं रहेगा कोई नहीं रहेगा राजा के कई सेवक होते हैं मारानी की कई सेवकाएं होती हैं अच्छे महल होते हैं यह माया के संसार में होता है लेकिन जब परमधाम की आप चर्चनी पढ़ते हैं तो इसकी कुछ जलक मिलती है तो मन में सभाव करूप से प्रस्ट खड़ा होता है क्या परमधा में भी ये सभा है परमधा में कोई कुछ नहीं है ना अर्स चे मिये दूसरा कोई और धरावी ना इलिख्या वेत कते में कोई ना ही खुदा भी न का परमधा में कोई भी दूसरा नहीं है किंत वाणी का अवतरान होते समें स्वेम महामती जी के तन से कहा जा रहा है कि अर्ष वकर वर्नन किया ले मसाला इतका यहां का मसाला यहां के दिश्टांतों से परमधाम को मैं समझाने का प्रयास कर रहा हूँ दिश्टांत भी क्या जैसे कह दिया कि परमधाम पचास करोड जोजन है चुकि बागवत में पृतिवी का परिमान पचास क्रोड जोजन लिखा गया है तो कह दिया कि परमधाम भी ऐसा है वास्तिविकता है कि ऐसा नहीं है परमधाम के एक कोस में ही यह सारी स्रिष्टी समाज जाएगे 14 लोगों के इस ब्रहमान जैसे असंख्यों 14 लोग परमधाम के एक कोस के अंदर समाज जाएगे तो परमधाम का तो कोई विश्टार ही नहीं हो सकता इंतहाए नई अर्सभूम का सब चीजों नहीं सिमा रहे वो परमधाम नहीं जिसकी कोई सिमा हो जाए आप परिकरवा में पढ़ते हैं एक-एक मुमिन के अलेखे सिवक सिवक सब्द क्यों है? सिवक सब्द तो पुलिंग होता है जब परमधाम में हम कहते हैं कि केवल पिया पिया तुही तुही है तो पुरुस भाव कहां से आ गया? यह तो बढ़ने नहीं किया गया कि सेर निया है सेर भी है, हाथी भी है, बाग भी है, बागिन भी है सब कुछ है क्योंकि इस दुनिया में ऐसा होता है लेकिन सब के अंदर भावना क्या है? केवल तुह की भावना है इस्त्री पुरुस के शरीर से परे की स्थिति है हम माया के संसार में हैं माया के तनों को देखते हैं तो हमें क्या लगता है कि वह इस्त्री है वह पूरुस है इस बात को जो डाक्टर होते हैं आज का आधुनिक विजान अच्छी तरह से जानता है और हिंदू धन गरंतों में भी इसकी अच्छी तरह से ब्याख्या की गई है हर इस्त्री के अंदर पूरुस बैठा होता है हर इस पूरुस के अंदर इस्त्री विद्यमान होती है जब माता पिता संतान उत्पति करते हैं तो जिसमें जो तत्व कौम्याधिक होता है उसी के उनसार उसकी सरीर रचना होती है इसको medical science की भागसा में स्वाइ के प्रयोग संकेत से समझा जाता है आप सोचिए जीव तो वही है कभी इस्तरी की आकरταी धान कर लिया कभी पुरुस की आकरती धान कर लिया परंधाम को समझने के लिए आकरती से परे होना पड़ेगा आपको दिल को समझना पड़ेगा यह कहीं राजी का दिल सभी रुपों में क्रिड़ा कर रहा है तब तो वाइदत होगी जदि माया के संसार की तरह भेद भाव की लकीरे खीच जाएगी तो वाइदत का सिधान्त क्या होगा इस संसार में यहां जितने सुन्दर साथ बैठे हैं किसी का चेरा किसी से मेल नहीं खाएगा किसी के विचार किसी से पूरी तरह से मिलेगे नहीं न सुभाव मिलेगा न रूपरंग मिलेगा न विचार मिलेगा लेकिन परमधाम का क्या भाव है कि परमधाम की हर वस्तु में समान सुन्दरता है समान प्रेम है, समान अनन्द है इसलिए राज जी कभी भी निर्णे नहीं कर सकते थे स्वैम भी कि किसका इसक बड़ा है और यही माया के खिल का करण बना उस खिलवत की हमें आज पहचान कराई जा रही है कि उस खिलवत में कौन है इस माया के संसार में भी दो बिक्तियों में प्रेम कब होगा जब दोने अपने अहं को समाम्त कर देंगे एक छोटा बच्चा है पांच वर्स का यदि आप उसके हिदे का सच्चा प्रेम चाहता है तो आप कोड़ोपत्ती भी होगे आप उसके दादा भी होगे कहेंगा कि दादा जी आप घोड़ा बनिये मैं आपके उपर चड़ूँगा आप उसका दिल लेना चाहते हैं तो आपको घोड़ा बनना पड़ेगा नहीं तो आपके उपर उबैठेगा नहीं और दिल से आपसे बात नहीं करेगा जो घर का सबसे बड़ा मुखिया है उस बच्चे का पिता भी जिस दादा के पैर छूता है वो छोटा बच्चा करता है कि मैं आपके पास तब आऊँगा जब घोड़ा बनकर मुझे पीट पर चड़ाओगे तो और दादा जी बच्चे के स्ने में मौँ में घोड़ा बनकर करते हैं कि अच्छा बैठ जाओ यह संसार की लीला है परमधाम की वैदत में परमधाम की खिलवत में प्रिवेश करने से पहले आपको इस संसार करस्तित भूलाना पड़ेगा अच्छा बैठ ने तो पहले ही कर रखा है अच्छा बैठ ने अपने ही दिल का अनेक रूपों में पर्टि करन कर रखा है उनका ही दिल स्यामा जी है उनकी दिल की सरूपा सकी आए उनकी दिल की सरूपा खुब खुशा लिया आए पसपक्षियें, परमधाम के 25 पक्ष है अपने ही तनों को राज जी स्वेम दूसरे तन के द्वारा रिछा रहे है राज जी को कौन रिछा रही है? स्यामा जी स्यामा जी और राज जी को कौन रिछा रही है? सक्षियां सक्षियों को कौन रिछा रही है? लेकिन राज जी के अतरिक तो अन्य किसी को भी अब पता नहीं है कि ये सभी मेरे ही रूप हैं कि उल राज जी जानते हैं कि मेरा ही दिल सभी रूपों में किर्णा कर रहा है जब माया की दुनिया में उस परमधाम की व्याख्या को बताने की बात आती है तो यहाँ बीवस होकर खुब खुसालियों का नाम लेना पड़ता है बीवस होकर पस पंक्ची सब्द कहने पड़ते हैं बीवस होकर यहाँ सेवक और सेवकाई की बात आती है पुतलिया क्या है? पुतलिया तो सेवा करती है क्योंकि आप सेवा के संसार में आपाए है यहां एक साहब है और उसका सेवक है स्वामी और सेवक की दुनिया है परमधाम में न कोई स्वामी है न कोई उसका सेवक है न कोई सेविका है सभी एक दूसरे पर स्वायम को निच्छावर कर रहे है जब खिल्वत की बात आती है तो इस तंसार में खिल्वत का रूप ऐसा देखा जाता है जहां राजा स्वयम को जाकर अपने के राजा होने का अभिवान छोड़ दे तो जब राजा को अपना राज सिंहासन का अस्तित भूल भूलाना पड़ता है तो सोचिए आपको भी तो भूलना पड़ेगा कि आप कुछ है मैंने कई बार चर्चा में इस देश्णांत को दिया है कि अकबर को जब अपने रंग महल में गए अन्तापूर में जिसको खिल्वत कहते हैं तो अकबर की बेगम मुर्ख राज के अर्थ क्या होता है मुर्खों का राजा और उभी हस्ते हुए अकबर का चेहरा लाल भभुका हो गया कि आप तुम्हे कठोड से कठोड दंड दूगा लेकिन दे भी तो कैसे दे बिरिवल ने कहा कि महराज आप कुछ नहीं कर सकते यदि आप अपनी बेगम को फासी देंगे तो दुनिया आपकी और हसी उड़ाएगी यदि आप संसार में हसी खुसी रहना चाहते हैं तो यदि प्रते दिन भी वो आपको मुर्ख राज कहें तो आपको सान करना पड़ेगा और कोई समानी बेगती नहीं है जिसको जो चाहिए आप फासी करते हैं क्योंकि आपकी वो बेगम है आपकी अर्धांगनी है उसको अधिकार है जब आप सिंगहसन पर बैठे थे तब तो उसने मुर्ख राज नहीं कहा खिल्वत में उसका अधिकार है और वो कह सकती है मन मसोस कर अकबर को सिर निचा करके सुनना पड़ा कहने का से क्या है जिस खिल्वत में जाने पर अकबर को भूलना पड़ता है कि मैं पूरे देश का बादसा हूँ मुर्ख राज कह लाता है सिर निचा करके सुनता है तो आप समझे यदि अक्बर बशा अपना आंग छोड़ सकता है तो उस प्रेम की भुमिका में अक्षरातीत चो कहते हैं कि आसिक मेरा नाम रू असिक मेरा नाम मैं आसिक हूँ, आसिक इसको कहते है जिसके रूम रूम में मासूप बसता है वो आसिक है और अक्षरातीत ने अपना ही दिल पचीस पक्षो के रूप में प्रगट किया है स्यामा जी के रूप में प्रगट किया है सक्कियों के रूप में प्रगट किया है हम सुन्दर साथ माया की इस दुनिया में जब आए हैं तो हम सुन्दर साथ आप देखिए औरबोपती है, दूसरे सुन्दर साथ तो बहुत कमजोर है हम किसी बड़े सरकारी पद पर होते हैं, भी किसी जोपड़ी में रहने वाले सुन्दर साथ को छोटी भावना से देखते हैं जबकि यह भूल जाते हैं कि जोपड़ी में रहने वाले के अंदर यदि परमधाम की आत्मा होगी तो परमधाम में जागरित होने की बाद हम कैसे जबाब देंगे कि माया की उपलब्तियों को पाकर हम माया में कितना अभिमान करने लगे थे यदि हमारा रूप रंग सुंदर है तो किसी काले कलूटी को हम इपने पास बैठाते नहीं उससे घ्रणा होती है यह संसार की विच्चतरता है हमने संसार की माय को लेकर जो एक माया का आवराण डाल रखा है यही माया हमारे और धनी के बीच में सबसे बड़ी बादा है यदि खिलवत का अनद लेना है तो यह जो पूरा प्रक्ण है यह मैमे क्यों यह मरत नहीं और कहावत है मुर्दा आडे नूर जमाल के यही आई परदा यह मैमे मरत नहीं और कहावत है मुर्दा यह सरीर क्या है? कुछ नहीं है हड़ी और मांस का एक लो थड़ा है पांच मली ने काया पर्ठी तहीं माये जीव समाड़ो मैं मैं करत मरत नहीं और कहावत है मुर्दा ये सरीर की ये तो मैं है सारी मैं उचे कुल खंदान का हूँ तुम छोटी जाती के हो मैं अमीर हूँ तुम कंगाल हो मैं आये सदिकारी हूँ तुम चपरासी हो ये सब की मैं क्या है एक माया का बंधन है यदि आप अपने सरूप में इस्तित हो करके देखें तो आपको क्या लगेगा कि जो कुछ नहीं था उसको तो हमने पाल रखा है ये सरीर भी एक दिन नश्ट हो जाएगा संसार भी नश्ट हो जाएगा आप कितने बड़े पत पर बैठे हैं वो भी नश्ट हो जाएगा आपने दस करोड की कोठी बना रखी वो भी नश्ट हो जाएगा जिस संसार में आए हैं वो भी नश्ट हो जाएगा सब कुछ तो पाने के बुल्बले की समान है सुन्य थे जैसे जल बता सा तो सुन्य वाज समाई लेकिन उसी को लेकर तो मनुषिझे सब कुछ इतराता रहता है जो नहीं है उसके पीचे आंकार करता है जिस अक्षरतीत का हुआ दिल है वो भूल गया है कि मैं किसका दिल हूँ राजी यही बताना चाह रहे है हम सुन्दर साथ के लिए परिच्छा के घड़ी है कि हम तार्तम वाणी का प्रकास लेकर अपने मैं खुदी के बंदन को कितना छोड़ते है हर कोई चाहता है कि मेरे अंदर मैं ना आए लेकिन आती है सुभावी क्या है आपके पास सरीर का सुन्दरी होगा तो देखने में तो दिखेगा आपके मन में भाव आएगा कि मैं सुन्दर हूँ आपके पास धन होगा तो उसका भी भाव आएगा कि मैं धनवान हूँ आप उचे कुल खंदान में पैदा हुए हैं तो उसको आपको बताया जाएगा कि तुम इस कुल के हो तो ये भाव बना रहेगा ये तारतम ज्यान का प्रकास जब हिर्दे में जाता है तो लगता है कि जिसको मैंने इतनी बड़ी चीज समझ रखी थी वो तो बहुत छोटी चीज है इसलिए महामती जी के आत्मा कह रही है ना मैं अव्वल ना आखिर मैं ना ही बीच में ये जो इंद्रावती है ये कहां से है ये तो आप ही हो आप ही इंद्रावती हो आप ही स्यामाजी हो आप ही नवरंग भाई हो और आप ही आसवाई हो आप ही पचीश पक्च हो आप ही खुब खुशालियां हो पस पक्ची भी आप हो जिस दिन ये भावना आ जाएगी उस दिन हमारा अहन किस अस्चित में रहेगा लेकिन हम पढ़ते जरूर हैं जब इस चुपाई में कह दिया कि मैं तो कुछ थी ही नहीं ना मैं अवल ना आखिर मैं ना ही बीच में ना मैं परहमधाम में थी ना ब्रजरास में हूँ ना इस जाकनी के ब्रहमान में मैं कुछ नहीं हूँ बन्या बनाया आप ही सो सब तुमी से बन्या बनाया आप ही आपने ही अपने हिर्दे का सरूप मेरे रूप में प्रकट किया है परमधाम में मैं क्या हूँ? आपका ही तो हिर्दे हूँ आपका ही दिल हूँ और आप में और दिल में कोई अंतर नहीं है एक अक्षरा तीत ही सभी रूपों में लीला कर रहा है इस ते उसको क्या कहते है एकत्व, वाहदत हम माया के जोटे दुनिया में आये हैं तो ना हमको पूरी तरह से राजी पर विश्वास है ना किसी तरह से विश्वास है जब मैं सुन्दर साथ से कहता हूँ कि सुन्दर साथ चे तमाकू से बहुत कैंसर फैलता है तो सभी सुन्दर साथ का एक ही उत्तरवते क्या करें इसके बिना काम नहीं चलेगा आप जानते हैं जिसको कैंसर होता है उसकी पीड़ा को क्यों वही जानता है कुछ द्धन के लोब में यदि हमारे करण से किसी को कैंसर होता है तो कभी सोचा है आपने कितना बड़ा पाप होता है हम धन अधी कमा सकते हैं तमागों के खेती करके लेकिन उस धन से हम कितना सुखी होंगे हमने तो दूसरों को पीड़ा दी जीवन भर तडपने के लिए उसकी आई को छीन लिया वो अकाल ही काल के गाल में समाज आएगा जब इस देश में तमागों के खेती नहीं होती थी तब भी तो यह देश फलता फलता था एक मनुस में एक अलज से प्रमाद होता है वो कम परिश्रा में चाहता है कि मैं अधिक धनवान हो जाओं इस दिया अनैतिक मार्गों का सहरा लेता है यदि सुन्दर साथ दूसरे की पीड़ा को समझ जाएंगे कि जो ब्यक्ति तमागों के कैंसर से पीड़ी थोकर मर रहा है तड़ रहा है सारे घर की संपति लगाने के बाद भी उसके जीवन की कोई संभावना नहीं है जदी मुझे हो जाए तो क्या इस्तिती होगी लोग तो यही सोचते हैं कि चलो तमागों से धन तो आ गया जिसको मरना है मरे अजकल पूरे भारत में यही रवया चल रहा है सबजी बेचने वाले फल बेचने वाले क्या करते है एक खिलवत की चर्चा में मुझे माया की चर्चा करनी पर रही है क्योंकि कोई भी दूसरे की पीड़ा को नहीं समझता समाज की पीड़ा को नहीं समझता राष्ट की पीड़ा को नहीं समझता सच तो यह है आपने केले का फल देखा है केले में कभी कीड़ा नहीं लगता घाव हो जाए तो केले के गुदा को उस पर मरहम की तरह बांद दीजे तो घाव सुखा देजा लेकिन वही केला आज किंसर का कारण बन रहा है वही पपीता वही आम किंसर का कारण बन रहा है करबाइड से जो भी कमाले हैं केले को इलाइची से भी पकाया जा सकता है बर्ब से भी पकाया जाता है कई तरीके हैं लेकिन इल्डेन के गोल में सच्टे से पक जाता है कुछ पैसों की वह बच्चत कर लेता है लेकिन दूसरों को किंसर कारण बना देता है हो सकता है अंगूर के सेवन से किंसर दूर हो जाए लेकिन अंगूर मार्केट का खाते है तो उससे भी किंसर पैदा होता है क्योंकि उस पर पेस्टिसाइट के इतना छिड़का होता है आज कल देखते हैं कसमीर से तो सेव आता है यहां तो सेव पैदा नहीं होता लेकिन 15-15 दिन तक सेव की दुकानों पर जो ताजा-ताजा सेव दिखता है, वो कैसे दिखता है वो एक दवा है जैसे किसी डेड़ बाडी को हस्पिटल में लंबे समय तक रखना होता है, तो जिस दवा का इस्तेमाल किया जाता है, मैं उसका तरोता जा रहेगा, उसको बर्व में रखने क्या हो सकता नहीं है फ़ल बेचने वाला तो थोड़े से पैसे कमा लेता है वो प्रतिबंधित दवा है कि वो ड्राक्टरों के प्रियोग के लिए है लेकिन जो दवा 400 रुपिया मिलती है वो 1500 रुपिया दे कर खरी लेता है बेचने वाला सोचता है कि हमको तो 1100 रुपिया का प्रापिट हो गया और जो फल और सब्जियों को लंबे समय तक सुरक्षित रखकर बेचता है वो कुछ जैदा पैसा कमा लेता है लेकिन उसको खाने का प्रड़म क्या होता है या तो आपकी किंड़नी खराब होगी या किंसर होगा जो आप मार्केट से सबजी खरीद रहे है उसमें अधिकतर में जो रंगी हुई सबजियां दिख रही है तरो ताजी ये सुंदर सुंदर सेव का फल दिख रहा है जदी सेव प्रदिन एक आप सुध खाएं तो क्या होगा कोई रोग नहीं होगा पहले अंग्रे जी में कावत कही जाती थी कि जदी आप प्रदिन एक सेव खाते हैं तो डाक्टर के पास जाना नहीं पड़ेगा लेकिन आज उसी से उको खाएंगे तो डाक्टर के पास जाना पड़ेगा और वो भी कैंसर का रोगी बन करके जाना पड़ेगा मेरे कहने का इससे क्या है ये सबजी बेचने वाले फल बेचने वाले थोड़े से लोब में दूसरों को किंड़नी का कैंसर का रोगी बना रहे है उनकी पीड़ा का पता नहीं कि जब गूर्दे खराब हो जाते हैं तो सिगनल बच जाता है कि अब दुनिया में आप दो तिन साल के ही महमान है सुन्दर साथ को से मैं निवेदन करूंगा ठीक है यदि आप तमाकू के खेते छोड़ते हैं तो आपको पैसों का काल पड़ेगा लेकिन आप राजजी पर विश्वास किजिए कोई दूसरा रास्ता निकल सकता है और चीजों से भी पैसा कमाया जा सकते है लेकिन आपके तमाकू के पैसे से आपको लाब मिलता है किसी सुन्दर साथ को रोग हो गया और किंसर के कारण तरब तरब कर मरा क्योंकि तमाकू यहाँ ही तो नहीं खाया जाता है पूरे देश में खाया जाता है और मैं जानता हूँ कि मेरे काने से कोई खेती बंद करने वाला नहीं है लेकिन यदि हम हमारे इस गुना का प्रैसित करना पड़े तो हम कैसे प्रैसित कर सकते हैं क्योंकि हमारे लोग के कारण कोई विक्ति रोगी होता है लेकिन हर कोई सूचता है कि मैं कर रहा हूँ इस ते ये वाणी क्या करती है कि मेरी मेरी करत दुनी चाहते है वोज ब्रह्मांड सिर लेवे पाव पलक का नहीं भरुसा तो भी सिर सरजन को न देवे मैं ही घर चला रहा हूं मैं ही समाद चला रहा हूं मेरे बिना कुछ नहीं होगा ये सोच भ्रांती है सिष्ट को चलाने वाला कौन है एक अक्षरातीत आप अक्षरातीत पर भी स्वास रखिए मन वाणी और कर्म से कभी किसी तरह का अहन न पालिए क्योंकि यहीं अहन हमारे और धनी के बीच में सबसे बड़ा पर्दा है आड़े नरूर जमाल के यही है पर्दा तभी महामती जी की आत्मा कह रही है कि राजी मैं तो पहले भी नहीं थी अभी भी इंद्रावती नहीं है और भविस में भी नहीं रहेगी यह कौन बोलेगा जो प्रेम में समर्पित हो गया और हमें तरतमबाणी का प्रकास पाकर राजी के प्रेम में समर्पित होना है आप देखेंगे कि छत्र साल जी कुस्री जी के सरूप पर पहचान होती है तो क्या करते हैं यही टीका, यही पावड़ो, यही निच्छावरा इसरी प्रानात के चरन पर छत्ता बली बली जाए छत्ता तब तक है जब तक प्रानात है और प्रानात अनादिकाल से हैं अनन्तकाल तक रहेंगे जब आपको यह विश्वास हो जाएगा कि मैं परमधाम की आत्मा हो तो सारे संसार के कर्ष्णों से लड़ने की सकती आपको हो जाएगी आप निराज क्यों होते हैं क्योंकि आप मिठी के तन को देखते हैं जिस मैं को लेकर आप खुस होते हैं कि मेरे जैसा कोई नहीं मेरे जैसा कोई बुद्धिमान नहीं मेरे जैसा धनवान नहीं मेरे जैसा कोई सुंदर नहीं वही मैं की भावना आपको कमजोर कर देती है मुमिन बल धनी का दुनी तरब से नाई तो कहे धनी बराबर जो मूल सुरुप है माई के जो मूल सुरुप है धाम के माई आपका मूल सुरुप क्या है? परात्म परात्म क्या है राजी का ही सुरूप तो है आप इस संसार की मैं को अटा दिज देंगे तो क्या बन जाएंगे आत्मा और आत्मा किसकी नजर है परात्म की परात्म क्या है राजी का सुरूप है इस दिए आप में कितनी सक्ति है जो राजी में है लेकिन सरीर की भावना से नहीं सरीर की भावना से तो आप कुछ भी नहीं है आपको किसी ने किसी पर असरित होना पड़ता है देखिए इस संसार में स्यामाजी की आत्मा आती है तो स्यामाजी को भी 40 वर्स की अबस्ता तक कहाँ कहाँ भटकना पड़ता है हरिदाज जी की स्यवा करने पड़ती है, उनके जूटे बरतन माजने पड़ते हैं, किन-किन पंथों में जाना पड़ता है कई कसोटी करें दुलेंप सोभी खाती नहीं समसे यन, लेकिन वहीं स्यामा जी की आत्मा, जब राजी को पा लेती है, उस तन में राजी वैट कर लिला करने लगते हैं, तो हरिदाज जी को आकर के स्वाइम स्री देवचन जी से तार्तम लेना पड़ता है, वही स्यामा जी की आत्मा, जब दूसरे तन में प्रवेस करती है, तो सारा संसार उन्हे पूरन ब्रह्म सचतानन्द के रूप में मांता है, कब? जब सरीर की मैं हट जाती है तब संसार की मैं हट जाती है तब जब तक स्यामा जी को अभास है कि मैं देवचंद्र हूँ तब तक देवचंद्र जी को हरिदाज जी के चल्णों में जाना पड़ता है जब देवचन जी हट जाते है सरीर हट जाता है संसार हट जाता है तो कौन बचता है मैं स्यामा हूँ जो स्यामा जी है वो तो राजी का दिल है जब मिहराज हट गया संसार हट गया तो मेराज सिरी राज बन जाते हैं मैं तो आपादे रहे तुम मेराख्या जीव बले दे आप खड़ी करे को चुका रहे हैं जपने पीव लेकिन यही तो नहीं हट सकता यही सबसे बड़ा मोग के बंदन है मनुष्य सब कुछ कर सकता है अपने अहन को नहीं छोड़ सकता इन मैं में डुब्या सब कोई याको पार्वन पावे कोई याको पार्शु पावी जाको मुतलक वक्सी सोई सबसे बड़ी कृपा है तो मैं के बंदन को चोड़ना अपने चर्चा में कई बार सुना है यह मैं खुदी टले तुम बाकी रहिया खुदा लेकिन मैं को चोड़ने का प्रयास हर कोई करता है सिष्ट के प्रारम से ही सबने चाहा है कि मेरे अंदर अंकार नहो कोई बहुत बिनम्र भी बन जाएगा सेवा भावी भी बन जाएगा तो भी उसके अंदर यह भाव रहता है कि मैं तो सेवा करता हूँ मेरे अंदर कोई अंकार नहीं है अंकार को छोड़ने का भी अंकार पीछा करता रहता है यह सबसे बड़ा रोग है कोई आपको हंसी में कर दे आपको तो अंकार है तो आप तुरंट जबाब देंगे मैंने तो अंकार को फेक दिया है आपको पता है मैं सब को मैं सुयम को सब की चर्ण धुली मानता हूँ मैं आपकी चर्ण धुली हूँ और आप नाटे करने के लिए पैर पकड़ लेंगे आपके अंदर तो अंकार यस बात का है कि मैंने अंकार को जीत लिया है इसको भी छोड़ना होगा तब आप अंकार के सच्चे विजयता बनेंगे क्योंकि आप हार और जीत से परे हैं आप छोड़ने या ग्रहन करने से परे हैं आप कौन हैं आप परात्म सुरुपा हैं परात्म जहां है वहाँ इस संसार के कोई मैं नहीं नहीं जाती, ना पाप जाता है, ना पूर जाता है, ना धर्म जाता है, ना अच्छा जाता है, ना बूरा जाता है, अच्छा बूरा पाप, पूर धर्म, अधर्म, नियम, निशेद, सब कुछ इस संसार में होते हैं, जो त आनन्द है. उसमें किसी के अन्य किसी के अस्तितिका होने का प्रसी नहीं होता. जब आप उस सरूप में डूप जाएंगे जिसमें केवल तू, तू और मैं मैं बोलेगा कि तू और जो तू बोलेगा मैं दुनों एक सरूप हो जाते हैं. और इसी बात को वेद ने दूराया है जो तू है वो मैं हो जाओं जो मैं हूँ वो तू हो जाओं यह मारिफत की अवस्ता है और जीवन का सरूपर इलक्ष उसमें कोई महर सागर कापाट करके महर नहीं मांगेगा क्योंकि आप भी क्या बनगे दिल मुमीन महर सागर आपका दिल ही महर का सागर है आपका दिल ही इसक का सागर है आपका दिल ही खिलवत है आपका दिल ही वहतत है और जब तक यह अवस्ता नहीं होती तब तक आप संसार के प्राणियों की तरह आप रोते रहेंगे कि क्या करें तुमा को छोड़ देंगे तो घर का खर्च कौन चलाएगा यह चिंता तो एक बार देवचन जी को भी हो गई थी कि मैं तो चर्चा सुनाता रहता हूँ अब भीहारी जी बड़े हो गए है और यमुना भी बड़ी हो रही है इसका खर्च कौन समालेगा राज जी, सिकर्ट जी के रूप में प्रगट होते हैं कहते हैं कि संदेशना भीजवा देते हैं कि सद्कु महरा से कर दो कि जो काम उनको मैंने सौप रखा है कि वो लवा करते जाएं यह मेरा काम है देखना कि भीहारी जी और यमना भाई का क्या होगा आप सूचे आदी नर्यान कितना देयालू है कि बच्चे के जन्म लेने से पहले अस्तन में दूद भेज देता है कितना देयालू है सारी सिष्टी को खिलाता है दिन रात लगा रहता है कौन? जो सबका मालिक है, सबका पालनहार है उसको चिनता है कि एक मुर्गी को भी भोजन कौन देगा एक पत्ते में किड़ा बैठा है उसका भोजन कौन देगा जंगल में जो प्राणी रह रहे हैं उसका भोजन कौन देगा सब भी प्राणियों को भोजन देना सब की कल्यान की भावना करना जब आदी नरायन इतना देयालू है तो आप आदी नरायन से परे अक्षर और अक्षर की भी पिरितम अक्षरातीत पर संसे कर रहे हैं इसका दात पर यह है कि आपने अक्षरातीत की लीला को नहीं समझा अक्षरातीत की प्रेम को नहीं समझा और रक्षरतीर के समंद्ध को नहीं समझा यह खिलोत की बाणी हमें मैं कुटे के सारे बंदनों को तोड़ कर राची के प्रेम में समर्पित होने के लिए पुकार रही है इसलिए इंद्रावती जी की आत्मा कर रही है मैं तो तुम्हारी की यल यह वाक्य को हमेशा याद रखिए चित्वनी से पहले हमेशा इस वाक्य को दूर आईए मैं तो तुम्हारी की यल एक बद्ध्यान में रखिए चित्वनी दो तरग से होती है एक ज्ञानमाई चित्वनी और एक प्रेममाई चित्वनी ग्यानमें चित्वनिक आर्थ क्या है? आप पांच बार तार्थम का पार्थ करेंगे छेशे चोपाईयां, तीश चोपाईयां आपको पढ़नी पढ़ेंगे जल्दी जल्दी पार्थ करते जा रहे हैं आपने रट रखा है सिंगार की सैक्डो चोपाईयां चर्चनी से पूरा एक एक थम में कितने पहल आये हैं, उनका रंग क्या है, महरावे कितनी है, दरवाजों की लंबाई चोड़ाई कितनी है, और जो जो छोटी सी छोटी बारीक बाते हैं, सब को रटा लगा रखा है, उसी को दूराते जा रहे हैं, आपका मसिस्क सक्री है, ब जानमई चित्वनी, दूसरी चित्वनी होती है, प्रेममई चित्वनी, प्रेममई चित्वनी में कोई नियम नहीं है, कि पांच बार तार्तम का पाठ होगा, दो बार हो जाए, तो भी चलेगा, एक बार हो जाए, तो भी चलेगा, क्योल राजसमा, राजसमा भी हो जाए, तो भी चलेगा अक्षरातीत सब्दों के बंधन में नहीं है कि छे चुपाई काएंगे तो खुस होंगे नहीं तो नराज हो जाएंगे अक्षरातीत को केवल प्रेम से बादा जा सकता है जब चड़े प्रेम के रश वे धाम धनी बस केवल प्रेम ही ऐसा भी प्रेतम है जिसके सतंग से सारी सिष्ट की रचना होती है वो ये कट्योरी मखन के लिए गोपियों के कहने पर नाचता है उसको क्या जुरूत है उसको क्या आओ सकता है गोपियों के घर जाकर मखन के चोरी करने के ये सोदा मादा की डांट खाने के रसियों से बदने के लेकिन वो सब कर रहा है, प्रेम के बस में वो करके, इसलिए वो किसी मंतर से नहीं बदाए किसी पूजा पाठ से नहीं बदाए किसी परिक्रमा आरती से नहीं बदाए, वो किल प्रेम से बदाए और जब चित्वनी में आप बैठिये तो भूल जाएए कि मैं बिद्वान हूँ, मैं योगी हूँ मैं महात्मा हूँ, मैं सन्यास्य हूँ आप किवल याद रखिये मैं तो तुमारी की अल, मैं कुछ नहीं हूँ मैं किवल आपकी हूँ और मेरा मैं भी आपके हिर्दे में बिलीन होता है मेरा कोई अस्टितु नहीं है आप प्रानिस्वरक्षरतीत को इस तरह से पुकारिए कि आपकी जीवा नहीं ले होठ नहीं ले आपकी मन बुद्धी में कोई प्रिक्रिया नहीं हो आप सरीर से परे हो जाएए आप छोटे बच्चें को देखिए जब यह कार्टून की पीचर देखते हैं तो हिलते डूलते तक नहीं है उनको लगता है कि यही प्राना है आजकल छोटे से छोटे बच्चें को इंडाइट फोन चलाने का बहुत नससा होता है उनको देदीजिए तो लगता है कि उनको करोड़ो रुपे की गड़ी मिल गई है क्यों? उसमें अकर्षन होता है उनकी नजर इधर उदर नहीं जाती है क्यों चित्रों में जाती है आप सोचिए मोबाइल में जो चित्र होते हैं थोड़ी थोड़ी देर के लिए आते रहते हैं उसमें कैसे मन अटक जाता है आपका प्राणेश्वर कितना सुंदर है आप सोच नहीं सकते जितने सौंदर्य की कल्फना क्याट सकते हैं आप फूलों की कुमलता से भी अनंत गुना कुमलता उसमें चंदर्मा की सितलता से अधिक सितलता उसमें है लाल कमल की जो सुंदर्ता है उससे अनंत गुना सुंदर राज्जी का मुखारविंद है इस सौंदर्य को देखते समय आपके मुख से तो जप भी कैसे हो पाएगा मैं चे तो नहीं लगता कि अब उसमें राज्समारा समा भी कापाएंगे उस विरह की जौना को अपने अंदर प्रज्जलित केजिए और ये तभी होगा भावों से और जब भाव होते हैं तो हिर्दे में जहां तक मैं समझता हूँ कोई सब्द नहीं उठ सकता कोई विचार नहीं उठ सकता आप पहले तो सरीर से परे होने की आद़ डालिये सरीर से परे होने का ताथ परी इस तरह से बैठिये कि सरीर हिले डूले नहीं यदि आप उतेज़ा कहार करते हैं आप सोचते हैं कि राजियों स्वामी जब आता है, तो हमारे भोजन पर लगाम लगा देता है. सरसवा में इस बार गुजरात के सुन्दर साथ बहुत थे, और आपको पता है कि वहां की रसोई में कड़क चाह नहीं मिलती, तो तांता लगा रहता था गुजरात के सुन्दर साथ, कितने तो सहर में जाकर पिते थे, और वहां बाहर इस्टाल लगाना पड़ा, एक बेक्ती नहीं लगा है, वहां भीड लगी रहती थी. चर्चा में आए चैनों आए, कड़क चाह के लिए, कड़क चाह के दुकान पर भीड लगे रहती है. इस सवस्था में तो आप बताईए, यदि अब चितनी में बैट भी जाएंगे, तो कड़क चाह आपके मन को चंचल बनाएगी, आप सरीर से तो परहू नहीं पाएंगे. लेकिन ये बेचारी जीवा, आपको राजी से दूर कर देती है, आप मेरे उपर ही आरूप लगाते हैं, कि स्वामी जी हमारा सुक छिन लेते हैं. मैं आपका माया का थोड़ा सा सुक छिनता हूं, तो इसके बदले परमधाम का खंड सुक की भी तो राह बताता हूं, यह भी तो सूचिए. काम किस ने किया? दो इंच की जीवा. यह जब बोलती है तो खतरनाग, जब करमेंदरी के रूप में होती है तो भी गातक, और जदी ग्यानेंदरी के रूप में होती है, छे रसों का सेवन करते-करते, कड़वा इसको पसंद है, मिर्च इसको पसंद है, खटे इसको पसंद है गर्म बहुत गर्म भोजन इसको चाहिए ये आपके मन को चंचल बनाई रखती है, छोटी सी जीवा आपके छे फूट के सरीर पर सासन करती है, आप सोच सकते हैं इस ये मैं कहता हूँ, यदि आपको अपने प्राणिस्वर की छब की एक जलक सेकेंड के संव्य भाग के बराबर भी मिल जाए तो आप संसार को देखना नहीं चाहेंगे, आपके राजजी इतने सुंदर हैं, और आपका सरीर भी ये खेडा का सरीर नहीं है, इस त्रिष्टी का जो सबसे सुंदर ब्यक्ति होगा उससे भी अनंत गुना सुंदर आपकी परात्म का तन है और उसको देखना है अपने प्राणिस्वर को देखना है तो चित्वनी में सांत हो करके आदे गंटे तो बैठिये एक गंटे बैठिये, दो गंटे बैठिये आप जितनी देर बैठेंगे वो कभी भी निरर्थक नहीं जाएगा बैठिये इस तरह से कि ताकि पता ही ने चले कि आप बैठे हैं आप तारतम मंत्र जपने की अपचारिकता पूरी मत कीजिए यति बुद्धी आ रही है आड़े तो एक बार जब कीजिए वो भी न होता है तो भी छोड़ दीजिए आप के वल हिर्दे से राज से राज से आमा धाम देनी प्राण बल्ला प्राण पिरतम कुछ भी पुकारिए जल्दी जल्दी नहीं ऐसा हो कि आप जब भी नहीं कर रहे हैं राज जी की सोबा में डुबने का प्रियास किजिए फिर देखिए ऐसा लगेगा जैसे निद्रा आती है आपका सरीर सिथिल हो जाता है वही प्रिक्रिया अपना ये आप सरीर से धीर धीरे परे होते जाएंगे लेकिन ये सवस्था में पहुँचने के लिए आपको अपने आहार पर विराम लगाना होगा यदि आप चाहिए कि आप लेसन प्याज और मिर्च की च्छों की सबजी भी खाएं चटनी भी खाएं और हम बैठते ही समाधी में पहुँचाए राजी का दर्सन होगे तो ये नहीं होगा राजी को पाने के लिए कुछ कष्ट जहिलना पड़ेगा जब आप कह चुके हैं कि मैं तो तुम्हारी कियल मैं केवल आपकी हूँ तो राजी को पाने के लिए कुछ तो कष्ट जहिलिए आपको रास के अंदर आनन्द लेना था तो सरीर छोड़ना पड़ा सब को, एक दो को नहीं, चतिस हजार को जागनी रास का आनन्द लेना है जिसमें परमधाम के पचीस पक्छों के साथ दर्शन होना है पचीस पक्छों की क्रिड़ा युगल सरुप के साथ भी हार यह तो रास की आनिन्द से करूणों गुना अधिक है लेकिन इसमें भी मरना पड़ता है मन से मरना पड़ता है सरीर से मरना गठिन है मन से मरना उससे भी गठिन है विरा का जोस था और सब ने वांसुरि की आवाज सुनकर के शरीर छोड़ दिया लेकिन तीन सो वर्सों से वाणी की वांसुरी बज रही है कोई मन से मरने के लिए कोई बिड़ला तयार होता है और जो मन से मर जाता है और परमन सवस्था को प्राप्त कर लेता है मुझे खुसी है अब धीरे धीरे बच्चे, युवा, विरिद, वयो विरिद, भाई बयान सभी चित्वनी में लग रहे है बले ही सफलता मिल रही हो चाह नहीं मिल रही हो आप सफलता की चिंता ही छोड़ दीजिए एक चिद याद रखिए जब तुम आप दिखाओगे तब देखूँगी नए नजरवर्जी आप दिखाओगे तो मेरी आत्मा नहीं देखेगे जो आपको इक्चा हो, वो किजिए क्योंकि मैं तो तुम्हारी की अल जहां मैं आप पर समर्पित हूँ तो जहां आप होएंगे वहां मैं रहूँगी यही समर्पण ही तो राजी के चरणों में ले जाएगा आप जिसके हो जाएगे एक चीज आपको मैं एक दिश्टान देता हूँ वो आपको समझ में आ जाएगी पांचो पांडो स्वर्ग अरुहन के लिए चलते हैं हिमालाय पर चलते-चलते पहले सहदेव गिर जाते हैं सहदेव गिरते समय आवाज पुकारते हैं कि ब्राता स्री मैं चला आप मुझे छोड़ कर क्यों जा रहे हैं यो दिश्टिर पीछे नहीं देखते हैं भीम पूछते हैं कि ब्राता स्री सहदेव ने हमेशा आपका साथ दिया है वो गिर पड़ा है, पुकार रहा है आप उसकी तरफ क्यों नहीं देख रहे हैं, क्यों गिरा युदिश्टिर उत्तर देते हैं कि सहदेव को अपनी बुद्धी का अंकार था आगे चलते हैं, नकुल गिर जाते हैं वो भी पुकार लगाते हैं, लेकिन युदिश्टिर तब भी नहीं देखते हैं भीम पूछते हैं कि नकुल कैसे गिर गए युदिश्टिर करते हैं कि नकुल को अपनी सुंदर्ता का विवान था आगे चलने पर अरजुन गिर जाते हैं युदिश्टिर से पूछते हैं भीम कि भ्रादा स्री अर्जुन तो इतनी धर्मात्मा थे, कृष्ट के प्रियस सखाते हैं, वो क्यों गिर गए? करते हैं युदिश्टिर कि अर्जुन को अपनी वीरता का भी मान था अर्जुन अपनी वीरता आगे किसी को नहीं समझता था आगे द्रोपदी गिर जाती है द्रोपदी भी पुकारती है युदिश्टिर उसकी तरह भी मुड़ करके नहीं देखते है भीम के पूछने पर युदिश्चिर करते हैं कि द्रोपती पक्षपात करती थी वो अर्जुन को अन्य भाईयों से ज़्यादा प्रेम करती थी क्योंकि जब वो पांचों की पत्नी थी तो पांचों को बराबर प्रेम न कर भीयत भाव करने के पाप से कुंती गिरती है यह द्रोपती गिरती है थोड़ी देर के बाद भीम भी गिरने लगते हैं कि ब्राताश्री मुझे क्यों छोड़ कर जा रहे हो युदिश्चिर करते है कि भीम मैं भीवस हूँ तो मैं अपने बल का वीवान था और इसी करण तुम्हरा पतन हुआ चलते चलते अब युद्रिष्टिर के पैर का उंग्ठा गल जाता है क्योंकि उन्हों ने भी कहा था असुस्थमा मरो नरो वाकुंचरो आप देखिए ये पांचो पांडो धर्मात्मा है लेकिन थोड़े से थोड़े अंग के कारण इनका स्थरीर छूड़ता है साथ में कुत्ता चल रहा है स्वर्ग के द्वार पर कुत्ता जब जाता है तो द्वारपाल कहता है वहाँ कि आप इस कुत्ते के साथ नहीं जा सकते क्योंकि ये स्वर्ग का द्वार है स्वर्ग में नहीं ले जाया जाता है तो मैं वापस चला जाओंगा मुझे स्वर्ग किया हो सकता नहीं है इसको करते है न्याय यदि कुत्ते को न्याय दिलाने के लिए क्योंकि कुत्ता साथ में चलता है तो यदुश्चिर मुना कर देते हैं कि मैं तुम्हारे स्वर्ग का परत्याग कर दूँगा लेकिन कुत्ता मेरे साथ रहा है तो इसको भी ले चलना पड़ेगा आपने कभी सोचा है ये घट्ना में क्यों सुना रहा हूँ उस समय कुत्ते के रूप में धर्मराज थे प्रकट हो जाते हैं और कहते हैं कि युद्धिष्ठिर मैं तो तुम्हारे सत्य और न्याई की परिक्षा ले रहा था युद्धिष्ठिर बैकुंट के एक जीव हैं कालमाया के जीव हैं वे अपने कुत्ते को नहीं छोड़ सकते उस कुट्टे को नहीं छोड़ सकते जो बिना पर्चे के उनके साथ लग गया था आप यदि राजी के प्रति समर्पित हो जाएंगे तो क्या राजी आपको छोड़ेंगे? कभी किसी ने सुचा है सबसे बड़ा मंत्रे हैं मैं तो तुम्हारी की यल मैं केवल आपके हूँ, मैं संसार के नहीं हूँ जिस दिन ये समर्पण की भावना आपके अंदर भर जाएगे आप अपना दिल राजी को दे देगे राजी चाहें कोरे से कोरे जीव सिष्टी भी क्यों नहीं हो राजी उसको भी नहीं छोड़ेंगे ब्रह्म सिष्टी को तो कभी सपने में भी नहीं छोड़ेंगे कोरे से कोरे उस जीव को भी राजी नहीं छोड़ेंगे जो राजी पर समर्पित होकर उनसे प्रेम करेगा अतीत में जो को छुआ उसको आप भुला देजिए एक नया जीवन सुरू के जिए जिसमें वानी के चिंतन की प्रधानता हो चित्वनी की प्रधानता हो राची पर अटूट समर्पन हो अटूट विश्वास हो ब्रह्म वानी की जोतिकों सारे संसार में फैलाने का दिड़ संकल्प हो आपकी आत्मा पाप वो पुन की परिदी से परे है आप जो भी देखिए परात्म की नजर से देखिए हाँ जीव भाव से ये प्रयास अवस कीजिए कि मेरे मन में कभी कोई पाप पैदा नहो मेरी बुद्धी में, मेरे चित में देख देख पड़ो मेरे मन को मेरे चित को, मेरे बुद्ध को याद नकिया धनी धाम जहर जिमी से लग रहे ही भूली आटो जाओ हमारा मन चित बुद्धी किस के लिए हो किवल राजी के लिए हो इसी को करते हैं मैं तो तुम्हारी कियल अवल बीच अलहाल इस तमें मैं केवल आपकी हूँ पहले भी आपकी थी और भौईस में भी किवल आपकी रहूँगी यह संकल्प हमारी आत्मा को परमधाम के एकात भाव से जुड़ेगा जब आप चितनों यह बैठे तो इनी सुब संकल्पों के साथ अपना सर्वस राजी के उपर सौप दीजिए और एक चीज़ को याद रखिए जो इस चोपाई के अगले चर्णों में कहा गया है तुम बिना जो कच्छ देखत सो सब में आग के जाल आपके अत्रिक्त जो कुछ है वो आग की लप्टों के समान कर्ष्टकारी है यदि मेरे अंदर भावना आती है जैसे सब सुन्दर साथ के मन में एक प्रेशन आता होगा कि बितक की रचना किसने की देखिए नवरंग स्वामी ने नवरंग बाड़ी में कई गरंथों की रचना की है अठारह अजार से ज़्यादा चोपाईया होंगी उसमें संभवत लाल दाशी ने बितक की रचना की 4400 कुछ चोपाईया है बड़ी बृत की रचना की है बातर माज्यो की रचना की है लाल दाशी के तनसे भी 12000 से ज़्यादा चोपाईयों की रचना हुई है लेकिन सब में महामधी की छाफ है नवरंग बाड़ी में नवरंग की छाफ है लाल दाशी ने कहीं नहीं लिखा की आसवाई कहे कहीं कहीं उन्होंने संकेत कह दिया है अब लाल आगे की कहूं जो जगड़े की बनिया एक जगह करते हैं कि तहां मैं मैं था संकेत दे दिया क्योंकि लाल दाशी की अहां, स्री जी के प्रेम में विलीन हो चुका है, इसलिए कहा, कि अब ये लालदाश की कलम नहीं, ये महामती की कलम है, उनकी किरपा की छत्रचाया में, लालदाश तो अब समाप्त हो चुका, लेकिन नवरंग स्वामी में ये भूल थी, अपना नाम लगाते गए, अब पढ़ने से पता चल जाएगा, बीतक को पढ़िये, और नवरंग स्वामी की वानी को पढ़िये, तो लगता है, लालदाश जी की रचना को पढ़ने पर लगता है, कि आप तारतम वानी पढ़ रहे हैं, नौरंग बाणी को पढ़ने पर वो रश नहीं आते था किवल यही अंतर है एक नदी है जब समुद्र में मिलती है तो उस नदी का नहीं कहलाती है समुद्र कहलाती है गंगा जब सागर मिल जाती है तो उसको सागर कहा जाता है आपकी आत्मा पर आत्म का सिंगार सच कर जब राजी के प्रेम में डूबेगी तो क्या होगा यही मैं खुदी टले तो बाकी रही है खुदा राजी ने आपको अपना सरूप बनने का अधिकार दिया है लेकिन यह तब होगा जब माया के बंदनों को आप तोड़ेगे आप सरीर नहीं है आप इंद्रिया नहीं है तो इंद्रियों के सुखों के पीछे क्यों भागते हैं क्योंकि यह सुख आपको धनी से दूर कर रहे है महामेत जी के आत्मा कहती है इन इंद्रियन की मैं क्या को हूँ ये तो अगुन ही की काया इनसे क्यों देखू मैं साहब ये ही भई आड़ी माया हमारी इंद्रिया हमारी जीव को माया की तरब ले जा रही है सब सुन्दर साहत को तरतम बाणी पुकार पुकार कर कर रही है कि जागनी के इस ब्रह्मान में तेरी गिंति बांधी स्वांसों स्वांस एक स्वांस की भी नहीं आस आप समय खोने का समय नहीं है आपका हर पल अनमोल है और इस अनमोल समय को वाणी चिंतन में लगाईए चित्वनी में लगाईए सेवा में लगाईए और जितना हो सके ब्रह्मवाणी के परचार में स्वाहिम को जोग दीजिए तो आप इत्मी धन्दन होगे और उत्मी धन्दन होगे